Hello friends, welcome to my YouTube channel. लच्छेदार रबड़ी की रेसिपी को आपने खूब पसंद किया है। आपने अंकुरित मूंग का कई तरह का नाश्ता खाया होगा, जैसे बहुत से लोग उबाल के खाते हैं, बहुत से कच्चा खाते हैं और बहुत से लोग चीला बना के भी इसका खाते हैं। तो मैं आपके लिए आज स्पेशल रेसिपी लेकर आई हूँ। तो आपको मैं मूंग स्प्राउट्स के स्पेशल तरीके से बनाए गए ये पराठे जो टेस्टी के साथ साथ हेल्दी भी हैं। तो आपको यदि दो पराठे की भूख है तो दो की जगह आप चार पराठे खा जाएंगे। आप इस रेसिपी को ज़रूर से ट्राई करिए और पसंद आए तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर दीजिए। चलिए रेसिपी को स्टार्ट कर लेते हैं। इसके लिए मैंने ये मूंग लिया है, तो ये अंकुरित मूंग है। तो पहले मैंने इसको पानी में भिगा दिया था और उसको अंकुरित कर लिया है। तो यदि आपको ये अंकुरित करना नहीं आता है तो मैं एक वीडियो मैंने डाला हुआ है पहले, तो मैं उसका लिंक डाल दूंगी, तो आप इस तरह से इनको अंकुरित कर लीजिए। तो चलिए इनको अच्छे से वॉश कर लेते हैं, उसके बाद हम आगे की तैयारी करेंगे। तो ये लीजिए, अंकुरित मूंग को दो से तीन बार अच्छे से वॉश करना होता है। या तो इसको छलनी में डाल के नल के नीचे अच्छे से धोइए, या फिर इसको डीप पानी में, गहरे पानी में डाल के इस तरह से हल्का रगड़ के और छलनी में इसका पानी निकाल दीजिए। तो ये दो प्रोसेस से ही इसको अच्छे से साफ़ किया जा सकता है। तो चलिए मैंने इसको अच्छे से धो लिया है और ये देखिए एक तरफ मेरी ये रबड़ी बनाने रखी हुई है। तो धीरे धीरे ये उबलते हुए ये रबड़ी हमारी अच्छे से तैयार हो रही है। तो चलिए जब तक रबड़ी बन रही है तब तक हम अपना नाश्ता भी बना लेते हैं। रबड़ी बनाने की पूरी प्रोसेस को यदि आप जानना चाहते हैं तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप वहां से रबड़ी की रेसिपी देख सकते हैं। तो ये देखिए मूंग को मैंने अच्छे से वॉश किया है और अब मैंने ये मिक्सी का छोटा जार लिया है, मैं उसमें ये मूंग को वो डाल दे रही हूँ। तो ये देखिए कितने अच्छे लग रहे हैं देखने में, मुझे तो ऐसे ही अच्छे लगते हैं। और मेरे हस्बैंड को भी ये कच्ची मूंग का नाश्ता काफ़ी पसंद है। तो इसमें नमक जीरा डाल के वो ऐसे ही भी खाना पसंद करते हैं। तो चलिए आज मैं इसकी रेसिपी बना रही हूँ। तो अब इसमें डाल रही हूँ धनिया। तो धनिया कितना डालना है, धनिया आप खूब सारा डालिए, इससे फ्लेवर काफ़ी अच्छा आता है। और एक मैंने हरी मिर्च ली है, ये काफ़ी तीखी है, ये हल्की तीख कम तीखी वाली हो तो आप दो भी ले सकते हैं। तो और अब इसमें मैं ले रही हूँ नमक। नमक कितना डालना है ये टेस्ट के अकॉर्डिंग। और इसमें हम कुछ और इंग्रेडिएंट डालेंगे, तो मैं थोड़ा सा नमक ज़्यादा डाल रही हूँ। तो चलिए अब इसको ब्लेंड कर लेते हैं। तो इसको काफ़ी अच्छे से पीसना है। पीसने के बाद इसको ज़रा चेक करके दिखा देती हूँ कि ये कितना महीन हुआ है। तो ये देखिए ये पूरा महीन नहीं है, थोड़ा सा दरदरा मैंने रखा है और ये अब अच्छे से पिस गया है। तो चलिए अब मैं एक बाउल ले ले रही हूँ। मैंने ये मिक्सिंग बाउल लिया है, तो इसमें मैं पीसे हुए स्प्राउट को इसमें ट्रांसफ़र कर ले रही हूँ। अब इसमें एक कटोरी में गेहूं का आटा ले रही हूँ।
और आधा कटोरी मैंने ये बेसन लिया है। बेसन की जगह आप सत्तू का भी यूज कर सकते हैं और यदि भुने चने हों तो उनको पीस करके भी यूज किया जा सकता है। तो चलिए आप इसमें कुछ मसाले ऐड कर लीजिए। तो टू टेबल स्पून मैंने धनिया पाउडर लिया है और हाफ टेबल स्पून मैंने हल्दी पाउडर लिया है और हाफ टेबल स्पून ही मैंने रेड चिली पाउडर लिया है और वन टेबल स्पून मैंने ये अजवाइन ली है। अजवाइन को इस तरह से क्रश करके डालते हैं। क्रश करने से हर बाइट में इसकी खुशबू हो जाती है। तो चलिए इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। तो हम, हमें इसमें पानी नहीं डालना है, हमें इनको ऐसे ही मिक्स करना है। और इसका ये रोटी पराठे जैसा जो डो होता है, हमें बस बिल्कुल वैसा ही तैयार करना होता है। तो यदि आपको यदि गीला लग रहा हो तो आप इसमें थोड़ा सा गेहूं का आटा और बढ़ा लीजिए। और यदि ये सही डो बन जाता है तो ठीक है, नहीं तो आप इसमें आटा मिक्स कर लीजिए। तो अब मैं वन टेबल स्पून इसमें ऑयल डाल रही हूँ और इसे डालने के बाद हम इसको अच्छे से मैश कर लेते हैं और इसको थोड़ी देर के लिए हम ढक के रख देंगे, जिससे कि ये डो अच्छे से सेट हो जाए। और यदि ये गीला लगेगा तो मैं इसमें और आटा मिक्स करूँगी। तो ये लीजिए, मैंने इसको ढक के रख दिया है और अब मैं इसको ओपन करके दिखाती हूँ कि ये कैसा हो गया है। तो ये देखिए, ये थोड़ा सा गीला था तो मैंने बीच में इसको अच्छे से सेट करके रख दिया था। तो चलिए इसकी लोइयाँ बना लेते हैं और लोई बनाने के बाद मैं आपको इसे बेल करके दिखा देती हूँ। तो चलिए मैं इसको बेल रही, जब तक मैं इसे बेल रही हूँ मैंने तवा गैस पर रख दिया है और तवा मेरा गर्म हो रहा है और मैं इसको बेल के आपको दिखा रही हूँ। तो ये देखिए, बहुत ज़्यादा ना पतला ना मोटा, जिस तरह से हम रोटी पराठे बेलते हैं बस उसी तरह से हमें इसको बेलना है। तो ये देखिए, ये मैंने इसको बेल लिया है और इस तवा भी हमारा गर्म हो गया है और मैं इसको इस पर डाल देती हूँ और इसको मीडियम गैस पर अलटते पलटते हुए अच्छे से ये हल्का सा गोल्डन चित्ती आने तक इसको सेक लेते हैं। तो इसको सेकने में थोड़ा सा समय देना होता है, तभी ये, ये बहुत अच्छे से सिक के आते हैं और ये खाने में बहुत ही अच्छे फ्लेवरफुल लगते हैं। तो ये देखिए, जब तक ये सिक रहे हैं तब तक मैं सारे पराठे बेल के तैयार कर ले रही हूँ। तो ये देखिए, मैंने ये सारे बेल लिए हैं और धीरे-धीरे करके इनको सेक ले रही हूँ। तो ये देखिए, बड़े ही अच्छे लग रहे हैं देखने में। तो एक पराठा मेरा बनके तैयार हो चुका है। तो मैं आपको इसे अच्छे से निकाल के दिखा दे रही हूँ। तो ये देखिए, कितना बढ़िया कलर आया है और कितनी बढ़िया चित्ती बनी है और इसे देख के मुंह में पानी आ रहा है। और मुझे तो ये बहुत ही पसंद आए और मेरे हस्बैंड को भी बहुत ही ज़्यादा पसंद आए। तो उन्होंने कहा कि मेरे लिए बना दिया करो, मुझे तो ये बहुत पसंद आता है। बॉयल नाश्ते से ये काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगता है। बॉयल नाश्ता बच्चे नहीं खाते और बड़े भी एक दो दिन खा लेंगे, लेकिन रोज़ रोज़ तो किसी को बॉयल नाश्ता नहीं खिला सकते। तो इस तरह से आप पराठे बना के और उन्हें न, चाहे आप नाश्ते में खिलाइए, चाहे आप लंच में खिलाइए, चाहे डिनर में खिलाइए, आप कभी भी इन पराठों को आप बना के खिला सकते हैं। तो एक के बाद एक करके मैंने ये सारे पराठे सेक लिए हैं। तो चलिए मैं इनको सर्व करके दिखा दे रही हूँ। तो सर्व करने के लिए मैंने क्या-क्या लिया है, चलिए ये भी आ, मैं आपको दिखा देती हूँ। तो सबसे पहले मैं ये पराठे सर्व कर रही हूँ। तो आपको दो पराठे की भूख है तो आप इतने टेस्टी बने हैं तो आप चार पराठे खा जाओगे। इसके साथ मैंने मूली की भाजी सर्व की है और गोभी आलू की सब्जी ली है और सबकी फेवरेट मैं एक और डिश इसमें सर्व कर रही हूँ, तो वो है रबड़ी। तो मैंने कल ही रबड़ी का वीडियो अपलोड किया है, तो आप वहाँ से इसकी रेसिपी चेकआउट कर सकते हैं। तो यदि आपको मेरी रेसिपी अच्छी लग रही है और आप इसे बनाना चाह रहे हैं तो मेरे वीडियो को लाइक कर दीजिए और इसे फैमिली एंड फ्रेंड में ज़रूर शेयर कर दीजिए। तो ऐसी ही बढ़िया बढ़िया रेसिपी मैं आपके लिए लाती रहूँगी। जिन व्यूवर्स ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो वो सब्सक्राइब कर दीजिए और आगे बेल बटन दिया गया है तो बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। और पूरा वीडियो देखने के लिए थैंक यू.